हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है इफेक्टिव रेट ऑफ protection. देखिए, अभी तक हम लोग protection का टॉपिक पढ़ चुके हैं। protection पढ़ाते समय मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जब भी हम protectionism की बात करते हैं तब हम क्या कहना चाहते हैं, तब हम चाहते हैं कि हमारी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं हम उनको क्या प्रोवाइड करें, protection प्रोवाइड करें। ठीक है, तो हम क्या चाहते हैं कि डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को protection प्रोवाइड हो, किससे हो, फ्रॉम फॉरेन कंपटीशन। अब ये जब हम बोलते हैं कि हमें क्या करना है, डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को protection प्रोवाइड करनी है, तो इसके पीछे का जो हमारा मोटो है वो क्या होता है, इसके पीछे हम लोग चाहते हैं कि हमारी इकोनॉमी में क्या हो, जीडीपी हमारा बढ़े, मतलब हमारी जो इंडिजीनियस इंडस्ट्रीज है वहां पे हमें प्रोडक्शन देखने को मिले। इंडिजीनियस इंडस्ट्रीज बढ़ेंगी तो आप लोगों को क्या याद रखना है economics की टर्म्स में कि हम लोग कहीं ना कहीं क्या इंडिकेट कर रहे हैं कि आउटपुट हमारी इकोनॉमी में बढ़ेगा, जीडीपी हमारी इकोनॉमी में इंक्रीज होगा। और दूसरी चीज आप लोगों को क्या दिमाग में आनी चाहिए सडन, देखिए जब भी हमारा आउटपुट बढ़ रहा है इसका मतलब ज्यादा से ज्यादा इंडस्ट्रीज सेटअप हो रही हैं, या जो हमारे एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज भी हैं वहां पे हम क्या कर रहे हैं, हम, हम बड़े स्केल में उन इंडस्ट्रीज को ला रहे हैं। तो जब हम ज्यादा से ज्यादा आउटपुट प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं उन, उन इंडस्ट्रीज के अंदर, तो हमारा क्या होगा, हमें वर्कर्स भी चाहिए। जब हम वर्कर्स की बात करेंगे तो क्या दिमाग में आता है कि हमारी इकोनॉमी में क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी। तो दो चीजें आप लोगों को दिमाग में रखनी है। Number one is the indigenous industries की ग्रोथ होगी, जिसको हम जीडीपी में ग्रोथ देखने को बोलते हैं, और दूसरा एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगी। क्लियर? अब जब हमने बोला कि हमें ये ऑब्जेक्टिव्स, अ, जो है वो अटेन करने हैं, तो हम इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए करेंगे क्या, हम trade barriers को यूज करेंगे। उनमें से एक trade बैरियर क्या है, tariff. फॉर एग्जाम्पल हमने क्या किया, हमने tariff यूज किया, और tariff को यूज करने से क्या होगा, हमारी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज है हम उनको प्रोटेक्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम वुलन industry की बात करें, आप लोग क्या करते हो, विंटर्स का सीजन है, आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोगों को स्वेटर्स चाहिए, आप लोगों को शॉल चाहिए, तो यहाँ पे इंडिया में भी प्रोडक्शन हो रहा है और हम कुछ अमाउंट ऑफ स्वेटर्स शॉल्स कहाँ से मंगवा रहे हैं, from outside market. For example हमने क्या किया, ऑस्ट्रेलिया से स्वेटर मंगवाई। जब हम ऑस्ट्रेलिया से स्वेटर मंगवा रहे हैं तो उस स्वेटर का जो हमें कॉस्ट पड़ रही है that is one thousand rupee पर स्वेटर।
और सेम इंडिया के अंदर भी मैन्युफैक्चर हो रही है, हम ये एज्यूम कर रहे हैं उसका जो प्राइस हमें पड़ रहा है दैट इज वन थाउजेंड। जब सेम प्राइस है, लेकिन हम लोग क्या चाहते हैं कि हमारी जो डोमेस्टिक industry है दैट इज इंडिया में जो industry स्वेटर्स प्रोड्यूस कर रही है, शॉल प्रोड्यूस कर रही है, हम लोग चाहते हैं कि वो industry क्या करे, फ्लरिश करे। तो इसका मतलब हम लोग क्या चाहते हैं, हम लोग चाहते हैं कि लोग क्या करें, इंडिया में जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उनकी क्वांटिटी को ज्यादा से ज्यादा डिमांड करे। और वो कब पॉसिबल होगा, जब as compare to Australian product India का product क्या हो जाएगा, सस्ता हो जाएगा। मतलब हम चाहते हैं कि इंडिया का product क्या हो जाए, रिलेटिवली चीप। मैंने क्या लिखा है, relatively cheap as compare to Australian product. हम चाहते हैं कि इंडिया का product चीप हो। तो इंडियन गवर्नमेंट क्या करेगी, इंडियन गवर्नमेंट इस ऑस्ट्रेलिया के product के ऊपर लगाएगी tariff. क्या लगाएगी, tariff. तो फॉर एग्जाम्पल इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, दो सौ रुपए का tariff लगा लिया किस पे, ऑस्ट्रेलिया से जो हमारे पास स्वेटर आ रही है, शॉल आ रही है उसके ऊपर। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे tariff किस तरीके से लगाया उन्होंने, per unit of physical commodity, per unit of sweater. अगर आप एक स्वेटर इंपोर्ट कर रहे हो, इसका मतलब उस एक स्वेटर के ऊपर आप पे कितना tariff लग रहा है, दो सौ रुपए का। अगर आप दो स्वेटर्स को इंपोर्ट कर रहे हो तो tariff कितना हो जाएगा, फोर हंड्रेड रुपीज। तीन स्वेटर्स को two hundred multiply by three and so on. तो कहने का मतलब है हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, tariff लगा रहे हैं, बट किस बेसिस पे लगा रहे हैं, एज पर फिजिकल यूनिट्स। ठीक है, तो जब भी फिजिकल यूनिट के हिसाब से tariff लगता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए उस tariff को हम क्या कहेंगे। टाइप ऑफ tariff वाली क्लास याद करिए। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों ने इतना, गवर्नमेंट ने इतना tariff लगाया तो इसका प्राइस कितना आया, न्यू प्राइस आ गया बारह सौ। अब आप इस बारह सौ को इससे कंपेयर करेंगे तो इसका कहने का मतलब क्या है, price of the Indian sweater है वो क्या हो गया, रिलेटिवली चीप हो गया। और इस जब रिलेटिवली चीप हो गया तो लोग जो कंज्यूमर है वो ज्यादा से ज्यादा किसकी डिमांड क्रिएट करेगा इकोनॉमी में, वो इंडिया में जो स्वेटर बन रही है उसकी डिमांड ज्यादा करेंगे, बिकॉज वो product अब क्या है, रिलेटिवली चीप है। क्लियर? तो हमने यहाँ पे क्या कहा, हमने यहाँ पे कहा protection प्रोवाइड की। तो जब ये protection प्रोवाइड की जा रही है तो आपको क्या दिखा, ये protection हमने क्या दी, वूल पे दी या स्वेटर पे दी या किसी और raw material में दी। हमने क्या किया, हमने ये जो protection प्रोवाइड की ये किस पे की, ऑन द फाइनल गुड। तो मैं यहाँ पे लिख दूं जो protection गवर्नमेंट ने दी वो किसको दी, फाइनल गुड के ऊपर। जब हम protection अपनी final good, final imported good के ऊपर tariff लगाते हैं तब हम उसको क्या कहते हैं, that tariff is known as nominal tariff और nominal rate of protection.
क्लियर? तो देखिए मैंने आप लोगों को क्या बोला, कितना, कितनी हमने क्या किया, हमने दो सौ रुपए से प्राइस बढ़ा दिया, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या कहा, this is known as nominal rate of tariff और nominal rate of protection. हम इस nominal, अ, protection रेट को किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, it is equal to P dash minus P divided by P, जहां यहाँ पे P is what, P is your nominal rate of tariff. P dash हमारे पास क्या है, पी डैश क्या है, world price after the imposition of tariff. P क्या है, वर्ल्ड प्राइस बिफोर tariff. तो देखिए हमारे पास जो न्यू प्राइस आया वो कितना आया, बारह सौ, ठीक है, माइनस जो इनिशियल प्राइस क्या था हजार रुपए डिवाइडेड बाय पुराना वाला प्राइस हजार रुपए, it comes to be two hundred divided by thousand, twenty percent. इसका मतलब अगर आप नॉमिनल protection देखेंगे तो कितनी है, ट्वेंटी परसेंट। बट हमारा टॉपिक क्या था, हमारा टॉपिक था इफेक्टिव रेट ऑफ protection. जब हमने फाइनल गुड्स को protection दी, फाइन, अ, फाइनल जो हमारा डोमेस्टिक industry थी हमने उसको protection देनी थी, हमने क्या किया, फाइनल इंपोर्टेड गुड के ऊपर क्या लगा दिया, tariff लगाया, और हमने उसको क्या कहा, हमने कहा it is a nominal rate of protection. But जब कुछ इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि आप protection दे रहे हो, आपने क्या किया, protection देते समय आपने फाइनल इंपोर्टेड गुड के ऊपर क्या लगाया, tariff लगाया, ठीक है, कुछ एक्सटेंट तक क्या होगा, हमारी जो डोमेस्टिक industry है वो क्या रहेगी, प्रोटेक्टेड रहेगी। बट कभी-कभार क्या होता है, अगर हम इंडिया में स्वेटर की बात करें, जब हम इंडिया में स्वेटर प्रोड्यूस कर रहे हैं तो हमें क्या चाहिए, टू मैन्युफैक्चर दिस स्वेटर हमें चाहिए रॉ मटेरियल। अब ये जो रॉ मटेरियल है इसके हमारे पास दो सोर्स हो सकते हैं। नंबर वन कि रॉ मटेरियल क्या है, हमारे पास डोमेस्टिकली, अ, अवेलेबल है, तो हम लोग क्या कह सकते हैं कि एक चॉइस हमारे पास क्या है कि रॉ मटेरियल जो है वो डोमेस्टिकली अवेलेबल है, मतलब प्रैक्टिकली डंक के रेट्स में अवेलेबल है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है कि हम जो रॉ मटेरियल यूज करने वाले हैं वो डोमेस्टिकली अवेलेबल है। और दूसरी हमारे पास चॉइस क्या हो सकती है कि हमें रॉ मटेरियल क्या करना पड़ रहा है, इंपोर्ट करना पड़ रहा है।
तो अगर तो हम डोमेस्टिकली जो हमारे पास अवेलेबल रॉ मटेरियल है अगर हम उनको ही यूज करते हैं फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर उस केस में क्या होगा कि जो हमारा इफेक्टिव रेट ऑफ protection है that comes to be equal to the nominal rate of protection, ठीक है। लेकिन जब हमारा इंपोर्ट जो रॉ मटेरियल है that is a imported one, problem arise होती है तब तब क्या होगा कि गवर्नमेंट क्या कर सकती है, गवर्नमेंट अगर इंपोर्टेड रॉ मटेरियल के ऊपर tariff लगाती है तो इसका मतलब क्या है कि आपने जो रॉ मटेरियल यूज किया अपने प्रोडक्ट को बनाने के लिए, उसमें भी आपने क्या किया, उसमें आपने tariff दिया, क्योंकि आप ही तो वो मटेरियल यूज करने वाले हो। इसका मतलब अगर रॉ मटेरियल हमारा इंपोर्टेड वन हो तो हमारा nominal rate of protection जो है that is not equal to your effective rate of protection, ठीक है। आई होप अभी तक आपको एक रफ आइडिया मिल गया हो। अब formula देखेंगे इफेक्टिव रेट ऑफ protection का और फिर उसके बाद मैं आप लोगों को अलग-अलग केसेस एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। तो इफेक्टिव रेट ऑफ protection की अगर हम बात करें, formula is, please note down, E is equal to T minus A R divided by 1 minus A, जहाँ पे E क्या है हमारा, E stands for effective rate of protection. अब यहाँ पे देखिए this T, T is what, T is your nominal tariff rate, जो हमने कहाँ पे लगाया था, जो हमने फाइनल गुड के ऊपर लगाया था, फाइनल इंपोर्टेड गुड के ऊपर, स्वेटर के ऊपर जो हमने लगाया था, that is T. T stands for nominal tariff rate on final good. अब यहाँ पे देखिए A and R, A हमारा क्या है, देखिए जब हमने बोला कि हम क्या कर रहे हैं, हम इंपोर्टेड इनपुट यूज कर रहे हैं, तो कितना हम इंपोर्टेड इनपुट यूज कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें स्वेटर बनानी है, स्वेटर के लिए हमें क्या चाहिए, हमें वूल चाहिए। तो हमने बोला कि हमें कितने बेल्स चाहिए वूल के, फॉर एग्जाम्पल हमें कितने चाहिए, हमें 5, अ, बेल्स चाहिए किसके, वूल के। तो हमने क्या किया, हमने आउट ऑफ दैट 5 हमने, हम जो कर रहे हैं, हम 2 कर रहे हैं किसके, इंपोर्टेड वाले, और 3 हमारे पास जो है वो हमारे पास क्या है, डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड है। तो हमने क्या किया, हमने देखना है कि एज अ परसेंटेज हम कितना क्या कर रहे हैं, इंपोर्टेड वन यूज कर रहे हैं। A is that percentage, percentage of the imported input in domestically produced good. और लास्टली आर, आर क्या है, R is the rate of tariff, जो किसके ऊपर है, जो इस रॉ मटेरियल के ऊपर tariff लगाया जा रहा है, that is R. R is the rate of tariff on input.
ठीक है, तो हम लोगों को पता चल गया जब हम effective rate of tariff protection की बात करते हैं that is equal to T minus A R divided by one minus A. और यहाँ से हमें पता क्या चल रहा है कि जब भी हम इफेक्टिव रेट ऑफ protection की बात करेंगे that is not only dependent upon nominal rate of tariff, क्योंकि nominal rate of tariff पे ही अगर डिपेंड करता तो formula क्या होना चाहिए था, E is equal to T। But हमारा formula ये नहीं है, हमारा formula में हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग जो हमारा इंपोर्टेड इनपुट है हम देख रहे हैं कि वो कितना, वो कितना परसेंट पे यूज किया गया है हमारे डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड गुड में, और साथ में जो वो इंपोर्टेड इनपुट है हम गवर्नमेंट उसके ऊपर कितना tariff इंपोज कर रही है। क्लियर? यहाँ से formula नोट कर लीजिए आप लोग। अब मैं यहाँ पे formula लिखती हूँ और साथ-साथ हम लोग एक-एक केस भी डिस्कस करेंगे। देखिए formula तो आप लोगों को याद हो जाना चाहिए अब तक, T minus A R divided by one minus A. E क्या है, टी क्या है, ए क्या है, आर क्या है, हम लोगों ने पिछली स्लाइड में लिख लिया है। ठीक है, तो सबसे पहला केस हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये एज्यूम कर रहे हैं कि हम कोई भी इंपोर्टेड इनपुट यूज नहीं कर रहे, जितना भी इनपुट हमारी प्रोडक्शन के लिए यूज हो रहा है वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास डोमेस्टिकली अवेलेबल है, हमें इंपोर्ट कर, इंपोर्ट करने की उसके लिए कोई भी जरूरत नहीं है। इसका मतलब अगर हमारे पास ए क्या हो जाएगा, जीरो, और अपने अपने नोट्स में देखिए ए क्या है, A is the percentage of the imported input जो हम क्या कर रहे हैं प्रोडक्शन में यूज कर रहे हैं। तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, नो इंपोर्टेड इनपुट। क्लियर? जब हमने बोला हम इंपोर्टेड इनपुट यूज नहीं कर रहे, इसका मतलब formula देखिए E is equal to T minus, इसका मतलब क्या आया हमारे पास, effective rate of protection comes to be equal to the nominal rate of protection. अगर आपके पास इस तरीके का केस आता है तब हम क्या बोलेंगे कि कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों के बीच में। ठीक है, कि इसका मतलब अगर गवर्नमेंट ने फाइनल गुड के ऊपर, फाइनल इंपोर्टेड गुड के ऊपर tariff लगाया तो अल्टीमेटली जो आपको protection प्रोवाइड की, जो आपको नॉमिनल, जैसे आपको बोला कि आपको 20% nominal protection मिली है, इसका मतलब वही आपके लिए क्या होगा, इफेक्टिव रेट ऑफ protection भी होने वाला है। ठीक है, कि एक्चुअल सेंस में भी आप उतनी protection एंजॉय कर रहे हो। Clear? Second case, second case में हम लोग क्या कहेंगे, मैंने आपको पहले ही बताया कि हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो हमारा इफेक्टिव रेट ऑफ protection है वो सिर्फ टी पे डिपेंड नहीं करता, वो सिर्फ nominal rate of protection पे डिपेंड नहीं करता, वो अदर देन द टी किस किस पे डिपेंड करता है, amount of imported inputs used, R that is the tariff on the imported inputs, ये इन सब में भी डिपेंड करता है। तो हम क्या करेंगे, अब हम किसी दो वेरिएबल को कांस्टेंट मानेंगे और तीसरे वेरिएबल को, तीसरा जो हमारा है, जैसे फॉर एग्जांपल हमने बोला A and T are constant. अब यहाँ पे जो हमारे पास तीसरा पैरामीटर है, यहाँ पे अगर आर की बात करें तो हम बोलेंगे आर वेरी कर रहा है। लाइकवाइज हम लोग एक केस में क्या बोलेंगे, ए एंड आर कांस्टेंट है, टी वेरी कर रहा है। इस तरीके से अब हम केसेस बनाएंगे। इस केस में हम ले रहे हैं अगर हमारा R and T are constant but आपका चेंज क्या हो रहा है, ए चेंज कर रहा है। अब आर एंड टी को आप रैंडम कोई वैल्यू असाइन करोगे और फिर हम देखेंगे कि अगर हम उन वैल्यूज को कांस्टेंट रख के ए को चेंज करें तो क्या इंपैक्ट आने वाला है। तो हम बोलेंगे फर्स्ट केस कि आर जो है हमारा दैट इज टेन परसेंट और आर क्या है आप लोग कमेंट में बताइए, टी क्या है हमारा ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो हमने जब बोला कि आर टेन परसेंट है, ten divided by hundred, this is equal to point one, likewise T हमारा क्या आ जाएगा पॉइंट टू, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू को वेरी करेंगे। हम दो अलग-अलग वैल्यू लेंगे ए के लिए। एक जगह हम बोलेंगे कि ए हमारा क्या है फिफ्टी परसेंट, एक जगह हम बोल रहे हैं ए क्या है फोर्टी परसेंट, ठीक है। तो formula में वापस से डालिए, formula हमारा क्या है, E is equal to T minus A R divided by one minus A, this is equal to T, T हमारा क्या है, T is point two minus A हमारा क्या है पॉइंट फाइव इंटू आर हमारा क्या है point one divided by one minus point five, clear. और यहाँ पे भी हम अगर E को डालें, E is equal to T, T हमारा क्या है point five two minus A is point four into R, R हमारा क्या है point one divided by one minus point four. मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ वैल्यूज को डाला इस formula में, ठीक है। तो अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे, सिंप्लीफाई करिए, तो यहाँ पे आपको मिलेगा थर्टी परसेंट और यहाँ पे आपको क्या मिलेगा ट्वेंटी सिक्स परसेंट, ठीक है। आप लोग भी सिंप्लीफाई करिए इसको। तो कहने का मतलब क्या है कि जब हमारा आर एंड टी क्या है, दे आर कांस्टेंट, लेकिन हमारा क्या वेरी कर रहा है, ए वेरी कर रहा है। A is the amount of the imported input used in domestic production. तो हमारा जब ए बढ़ रहा है तो हमारा क्या हो रहा है, ई भी बढ़ रहा है। इसका मतलब जब भी आपका ए इंक्रीज करेगा तो आपका क्या होगा, effective rate of protection भी क्या करने वाला है, इंक्रीज करने वाला है। क्लियर? तो मैं यहाँ पे लिख दूं E is directly proportional to A, ठीक है, पहली चीज आप लोगों के दिमाग में ये भी रहनी चाहिए। क्लियर? तो हमारे अभी तक हमारे पास दो केस हो गए। अब हम थर्ड केस देखेंगे, जहाँ पे अब हम क्या करेंगे, हम टी को वेरी करेंगे। हम यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, A and R are constant, but T क्या है, T is a variable now. तो यहाँ पे भी मैं क्या करूँगी, दो केस लूँगी जहाँ पे ए एंड आर तो कांस्टेंट है, बट हम टी के वैल्यू को क्या करने वाले हैं, चेंज करने वाले हैं। A is equal to 50% and R is equal to 10%. ठीक है, आप कोई भी रैंडम वैल्यूज ले सकते हैं। And assume T is equal to 20% एक बार और T is equal to 30%. हम बेसिकली दिखाना ये चाहते हैं कि जब टी के वैल्यू बढ़ेगी तो ई पे क्या इंपैक्ट आएगा। जैसे हमने लास्ट केस में क्या किया, लास्ट केस में भी हमने ऐसे ही किया, वहाँ पे हमने बताया कि ए की वैल्यू जब बढ़ेगी तो ई क्या होगा, बढ़ेगा। यहाँ पे भी हम वही कर रहे हैं कि जब टी की वैल्यू बढ़ेगी तो ई पे किस तरीके का इंपैक्ट आने वाला है। formula मैं वापस से लिख रही हूँ यहाँ पे आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे वापस से सब्स्टिट्यूट करिए values. E is equal to T क्या है हमारा 0.2 माइनस ए क्या है हमारा 0.5 इंटू आर क्या है 0.1 डिवाइडेड बाय 1 माइनस 0.5। लाइकवाइज हम यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो जब हम इन दोनों को सिंप्लीफाई करेंगे हमारे पास क्या आएगा, 30% एंड 50%। तो कहने का मतलब क्या है कि जब हमारा टी बढ़ेगा तो ई भी क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है, क्योंकि टी जैसे ही हमने क्या देखा 20 टू 30% हुआ तो हमारा ई भी बढ़ा। ठीक है, और आप formula में भी देख, देख सकते हो T is E is equal to T। तो यहाँ पे भी हमें पता चल रहा है कि जैसे ही हमारा nominal rate of protection बढ़ेगा तो हमारा effective rate of protection भी बढ़ेगा। क्लियर? तो अभी तक हमने तीन केस देख लिए। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। अब एक केस आप लोग अपने आप से करेंगे जब हम क्या बोलेंगे कि आर इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, आर जो है आपका चेंज कर रहा है तब, और हमारा जो ए एंड टी है वो कांस्टेंट है, तब क्या इफेक्टिव रेट ऑफ protection पे तब क्या इंपैक्ट आने वाला है। तो देखिए जब हम बोल रहे हैं आर चेंज हो रहा है, मैं मैथमेटिकली नहीं आपको करवा रही हूँ, लेकिन एक बार हम दो मिनट की डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर। जब आर चेंज हो रहा है।
ठीक है, आर चेंज होने का मतलब क्या है? tariff जो किस पे लग रहा है, इंपोर्टेड इनपुट पे लग रहा है, उसकी वैल्यू चेंज हो रही है। आप लोग मुझे बताइए, जब भी इंपोर्टेड इनपुट्स पे tariff ज्यादा लगेगा, इसका मतलब क्या है कि को, किसके ऊपर पेनल्टी पड़ रही है? डोमेस्टिक प्रोड्यूसर के ऊपर। क्योंकि जब भी हम लोग क्या करेंगे, जब भी हम लोग डोमेस्टिक प्रोडक्शन करनी है हमें, हमें क्या चाहिए? इनपुट चाहिए, और इनपुट्स के ऊपर जितना भी टैक्स लगेगा in the form of tariff, वो कौन पे कर रहा है? वो पे किया जा रहा है from, from the side of domestic producer. तो हमने क्या बोला कि डोमेस्टिक प्रोड्यूसर पे कर रहा है इस इनपुट के ऊपर tariff. क्लियर? तो इसका मतलब जब आपका आर बढ़ेगा तब प्रोड्यूसर को क्या होगा, protection कम मिलेगी। ठीक है, क्योंकि इनपुट के ऊपर जो टैक्स लग रहा है in the form of tariff, वो कौन दे रहा है? वो वही प्रोड्यूसर ही पे कर रहा है। तो जब हमने बोला कि आर इज इंक्रीजिंग, तो आप लोगों को क्या ध्यान में रखना है कि हमारा ई क्या करेगा, फॉल करेगा। लेकिन ये वाला केस आप लोग मैथमेटिकली करोगे। क्लियर? तो मैंने आप लोगों को चौथा केस भी बता दिया। यहाँ तो कोई इशू? formula में वापस आइए, E is equal to T minus A R divided by 1 minus A। हमने क्या बोला कि जो tariff है वो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, वो फाइनल गुड्स के ऊपर लगा सकती है, जो फाइनल इंपोर्टेड गुड्स है इनपुट्स के ऊपर लगा सकती है, या दोनों के ऊपर लगा सकती है। तीन, तीन में से कुछ भी हो सकता है। अगर tariff क्या है, tariff इस तरीके का है कि जहाँ पे इनपुट्स के ऊपर जो tariff लगाया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, वो as compare to final goods क्या है, ज्यादा है। फाइनल गुड्स के ऊपर कौन सा tariff है, दैट इज टी, यहाँ पे आर, तो हम कह सकते हैं R is greater than T. जब आपके पास इस, इस तरीके की, अ, के, का केस होगा तब इसका मतलब क्या है कि जो डोमेस्टिक industry है उसके पास वो टेक्निकली कोई भी protection एंजॉय नहीं कर रही है। ठीक है, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि इसके, इस टाइम जो आपका effective rate of protection है दैट इज नेगेटिव। क्लियर? तो अभी तक आप लोगों को I hope effective rate of protection के बारे में सब कुछ, सब पॉइंट्स क्लियर हो गए। अब एक छोटा सा राइटअप है, प्लीज नोट डाउन। अब आप लोग एक राइटअप देखिए, ये आप लोगों के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो please note down. The effective rate of tariff, uh, sorry protection is a measure used in economics to assess the overall impact of trade protection on a particular industry or sector. क्योंकि अभी तक आप लोगों को ये तो पता चल गया होगा, जब भी हम nominal rate of protection की बात करते हैं तब हम ओवरऑल इम्पैक्ट trade protection पे नहीं देखते हैं, क्योंकि nominal rate of protection तो हो सकता है आपका 20% भी हो, बट अगर इंपोर्टेड इनपुट्स के ऊपर बहुत ज्यादा tariff है, इसका मतलब जो आपकी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज है उनको टेक्निकली उतनी ज्यादा protection नहीं मिली जो हमें नॉमिनल रेट बता रहा है 20% का। ठीक है, केस याद करिए।
It takes into account not only the direct effect of tariff और other trade barrier. यहाँ पे मैंने मेंशन भी कर दिया अदर trade barriers. हमने जैसे tariff का केस किया, लेकिन आपको पता है कि जब भी हम protection की बात करते हैं we, we not only talk about tariff but हम नॉन tariff barriers को भी तो बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को याद रखना है, जब भी हम effective rate of protection की बात कर रहे हैं, हम tariff as well as non tariff barrier सबकी बात कर रहे हैं। On the final account, but also the impact on intermediate inputs or raw material used in the protection, production process. तो यहाँ पे हमने यही लिखा है कि nominal rate of protection जब भी बात की जाती है, हम सिर्फ फाइनल गुड्स के ऊपर कितना tariff इंपोज किया जा रहा है उसकी बात कर रहे हैं। बट जब हम effective rate of protection की बात कर रहे हैं, एट दैट टाइम हम सिर्फ फाइनल गुड पे tariff की बात नहीं कर रहे, हम इंपोर्टेड raw materials पे कितनी protection दी जा रही है या कितना tariff है उनके ऊपर, हम उनको भी कंसीडरेशन पे ला रहे हैं। Then effective rate of protection का formula लिखा है, E is equal to T minus A R divided by 1 minus A. Formula is very important. और काफी लोग, मुझे एक दो क्वेरीज आई थी नेट के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं, तो ये टॉपिक जो है नेट पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो पॉइंट्स हम लोगों ने केस में पढ़े हैं तो उनके लिए स्पेशली बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज इनको ऑब्जर्व करें ध्यान से। Effective rate of protection का this is the formula, formula is very important, so please इसको अच्छे से पढ़ें। फिर लिखा है हमने T is the nominal tariff rate on the imported good, A is the percentage of the imported input in the locally produced good, R is the tariff rate on the imported input. फिर, फिर जो हमने केसेस पढ़े, अगर आपका A is equal to 0 है then E is equal to T, cases are very important. For given values of A and R, E is larger, the greater is the value of. तो आप लोग भी यहाँ पे लिख लीजिए, मैंने यहाँ पे लिख दिया है। For given values of A and R, E is larger, the greater is the value of T. Clear? Third point, for given values of R and T, E is larger, the greater the value of A. And the last point is, if R is greater than T, then E is less than T, or in other words, if the tariff rate on the imported input is higher than the tariff rate on the imported final product, then ERP will be less than the nominal rate of protection. तो ये पॉइंट्स मैं वापस बोल रही हूँ, ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको, अ, लर्न करने की कोशिश करिए। और खासकर जब आप मैथमेटिकल कंपेयर करेंगे, जो हम लोगों ने पीछे देखा था, तो आप लोगों को समझ आ जाएगा कि ये पॉइंट्स आप लोग अगर नहीं भी एग्जाम में याद है, वैल्यूज डाल के भी आप लोग वहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं और अपना आंसर दे सकते हैं। क्लियर?
आप देखिए अभी तक आप लोगों को क्या समझ आया यहाँ पे कि यहाँ पे हम जब भी बात करते हैं इफेक्टिव रेट ऑफ tariff की, हम इनपुट्स की भी बात करेंगे और फाइनल गुड्स की भी बात करेंगे। देखिए tariff लगाना किसने है या ट्रेड बैरियर कोई भी है वो कौन इम्पोज कर रहा है, that is the government. Government is imposing the trade barrier. तो जब हम बात कर रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट ने क्या किया, आपके जो इंपोर्टेड इनपुट्स हैं उस पे गवर्नमेंट ने क्या किया, या तो जीरो tariff रखा या मिनिमम tariff रखा। जब जीरो tariff या बहुत कम tariff है, इसका मतलब क्या है, जो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर है वो क्या करेगा, वो इन प्रोडक्ट्स को इजीली यूज करेगा, क्योंकि उनको पता है डोमेस्टिक प्रोड्यूसर को अगर जीरो tariff है इसका मतलब हमारी प्रोडक्शन में ये जो है ये बहुत ज्यादा तेजी से कॉस्ट को नहीं बढ़ाएँगे, ठीक है। इसका मतलब डोमेस्टिक प्रोड्यूसर नो कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो मेरी नहीं बढ़ने वाली। जैसे ही डोमेस्टिक प्रोड्यूसर को पता चला कि मेरी कॉस्ट ऑफ डोमेस्टिक प्रोडक्शन नहीं इंक्रीज करेगी, इसका मतलब क्या है, वो डोमेस्टिकली इसको प्रोड्यूस करेगा। इसका मतलब गवर्नमेंट क्या चाहती है, हम क्या करें, एनकरेज करें डोमेस्टिक प्रोडक्शन को। क्लियर? और जब भी डोमेस्टिक प्रोडक्शन एनकरेज होगी इसका मतलब आपकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो भी बढ़ने वाली है। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो हमने क्या बोला कि जब भी गवर्नमेंट जीरो और मिनिमम tariff रखती है किसमें, इंपोर्टेड इनपुट्स में, इसका मतलब गवर्नमेंट क्या करना चाह रही है, government wants to give encouragement to domestic production. और डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ने का मतलब ही क्या है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। और अगर गवर्नमेंट ने क्या किया, इंपोर्टेड इनपुट्स के ऊपर बहुत ज्यादा tariff लगा लिया, तो गवर्नमेंट क्या चाहती है, गवर्नमेंट चाहती है कहीं ना कहीं कि हमारी जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है इन स्पेसिफिक इंडस्ट्रीज की वो बहुत तेजी से ना बढ़े। हम लोगों को क्या है, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट क्या कर रही है, उन सेक्टर्स को डिस्करेज कर रही है। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो आई होप अभी तक आपको जितना भी हमने टॉपिक पढ़ा इफेक्टिव रेट ऑफ प्रोटेक्शन का, यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। और इसके लिए जो मैंने बुक्स रेफर की है दैट इज द सैल्वेटोर, और दूसरी बुक है मैन्योर, एच जी मैन्योर की बुक है। दोनों बुक्स अच्छी हैं, आप कोई भी बुक रेफर कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट रहता है टॉपिक पे तो प्लीज कमेंट बॉक्स पे लिखिए, टेलीग्राम चैनल पे अपने डाउट्स को शेयर करिए। अदरवाइज देन दिस आप इंस्टाग्राम को भी, मेरे इंस्टाग्राम में भी आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं अगर फिर भी कोई डाउट है तो I will try to resolve that. Thank you for watching.